नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। हम कई बार बोलते हैं कि आयुर्वेद में जीवन छुपा है, आयुर्वेद हमारे देश का अमूल्य धरोहर है, इसे कभी हमें समाप्त नहीं होने देना चाहिए। आयुर्वेदिक पेड़ पौधे से स्वर्ण निर्माण होता है। आज मैं आप लोगों को एलोवेरा जो ये पौधे हैं, इसी के माध्यम से स्वर्ण निर्माण करने का सबसे सरल आसान विधि भी बताऊंगा, इसका मैं तांत्रिक प्रयोग बताऊंगा और इसका मैं आप लोगों को आयुर्वेदिक लाभ भी बताऊंगा। तो आपको करना क्या, इस वीडियो को ध्यान से देखना है, ध्यान से सुनने की कोशिश करना है, क्योंकि आज मैं वीडियो को लाइव नहीं दिखाने वाला हूं, मैं कहीं पे जाकर के वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं किया हूं। बस मेरे वीडियो में चल रहे जो फुटेज हैं, जो छोटा छोटा मैं क्लिप बना करके रखा हूं, मैं वीडियो एडिटर को बोल दूंगा छोटा छोटा क्लिप करके डाल दें। तो इस प्रकार से आपको क्लिप को देख करके समझना है और इस वीडियो को पूरा देखना है। अब जब एलोवेरा के फायदा सीख जाएंगे, इसके चमत्कारिक लाभ जान जाएंगे, तो कल से आप अपने घर में, मैं यकीनन 101% गारंटी देता हूं, एलोवेरा आप अपने घर में लगाना शुरू कर देंगे, क्योंकि इसका जो आयुर्वेद में प्रयोग है, इसका जो तंत्र में प्रयोग है, ऐसा प्रयोग आज तक किसी पौधे में हमने नहीं देखे हैं। तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना एलोवेरा के पौधे को आपके यहाँ किस नाम से जाना जाता है, या फिर आप हमारे वीडियो को कौन से राज्य से देख रहे हैं, कौन सी आप जो है विलेज से देख रहे हैं, कौन सी डिस्ट्रिक्ट से देख रहे हैं और इसे आपके यहाँ किस नाम से जाना जाता है। बिल्कुल आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और आपको कुछ भी प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में भी बिल्कुल ही पूछें, आपकी मदद की जाएगी हमारे द्वारा या हमारे टीम के द्वारा ऑनलाइन आने पर बिल्कुल ही आपकी मदद की जाएगी। और देखिए, एक दिन में कम से कम 10 से बारह हजार कमेंट आ जाते तो मैं सभी का रिप्लाई नहीं दे पाता। आप जो गुस्से मत होया करें, मैं दूसरे आप कमेंट बॉक्स कमेंट करते हैं दूसरे वीडियो में, तो इसमें भी मैं बताने की प्रयास करता हूं। तो जो इसे कई जगह घृत कुमारी के नाम से जानते हैं, कई जगह इसे एलोवेरा के नाम से जानते हैं और कई लोग इसे ग्वार पाट के नाम से जानते हैं। आप इसे किस नाम से जानते हैं हमें जरूर बताइएगा। देखिए, आयुर्वेद में पेड़ पौधे का इतना ज्यादा हमें जिक्र मिलता है जिसमें स्वर्ण निर्माण होता है। स्वर्ण निर्माण तीन तरीके से होता है। कैसा होता है? एक तो खनन के माध्यम से जो पत्थर होती हैं इनके माध्यम से स्वर्ण बनता है। एक आयुर्वेदिक जो ये पेड़ पौधे हैं इनके माध्यम से स्वर्ण निर्माण होता है और एक जल को क्रिया करके स्वर्ण निर्माण किया जाता है, ये गुरु परंपरा से प्राप्त होता है। तो जो ये एलोवेरा नामक के पौधे हैं, प्राचीन ग्रंथ इंद्रजाल में स्पष्ट लिखा हुआ है। प्राचीन ग्रंथ इंद्रजाल में स्पष्ट लिखा हुआ है, पहले के मदारी अर्थात पहले जो खेल दिखाने वाले लोग नंगे पैर आग पे चलते थे, नंगे पैर आग के अंगारे पर चलते थे। आग को, आग के जो अंगारे हैं उसे अपने बदन पे बिल्कुल ही जैसे आप साबुन लगाते हैं उस प्रकार से ये लोग लगाने का काम करते थे। अब ऐसा क्यों कर पाते थे? क्योंकि प्राचीन ग्रंथ इंद्रजाल में स्पष्ट लिखा हुआ है, अगर कोई व्यक्ति मेढक के चर्बी और एलोवेरा की रस, ध्यान से सुनिएगा, मेढक की चर्बी और एलोवेरा की रस, ये दोनों को अपने बदन में लगा ले। और अगर नंगे पैर, अगर अगर नंगे पैर ऐसे व्यक्ति आग के अंगारे पर चले तब भी इनके पैर नहीं दुखेंगे, आग से किसी भी प्रकार के क्षति नहीं होंगे। अब मैं यहाँ पे मैं जो जानकारी बता रहा हूँ वह जानकारी हवा हवाई नहीं बता रहा हूँ। आप प्राचीन ग्रंथ इंद्रजाल के कोई भी बुक पढ़ सकते हो, उसमें स्पष्ट लिखा है। हम केवल जनसाधारण को जनहित एवं जन कल्याण के लिए इस प्रकार की जानकारी बताते हैं, चमत्कारी गुणों पर हम विश्वास नहीं रखते हैं, क्योंकि prachin gyan चैनल का एक कर्तव्य बनता है, नाम से स्पष्ट है prachin gyan, तो आप सभी दर्शकों को इस प्रकार जानकारी बताना। आजकल बहुत सारे prachin gyan नाम के फ्रॉड चैनल भी बना चुके, आप उनसे सावधान रहना, बिल्कुल ही गलत सलत जानकारी देते हैं। इसके बाद सभी दर्शकों को बताना चाहूंगा, इसका आयुर्वेद में जबरदस्त और प्रयोग है। कैसा प्रयोग है? मासिक पीड़ा को दूर करता है। बहुत सारे हमारे माता बहनें हमारे इस चैनल में जुड़े हुए हैं, हम चाहते हैं ऐसे माता बहनों को पीरियड के दौरान अगर दर्द हो तो एलोवेरा की आपको गुदे लेना है, इसे एक कप की मात्रा में ले लेना है और इसे घोल करके पी जाना। तो कैसा मानसिक पीड़ा, मानसिक पीड़ा जो पीरियड के समय में होने वाली जो पीड़ा होती है वह पीड़ा में आपको ये तत्काल राहत दिलाएंगे। लीवर संबंधी समस्या हो, लीवर बढ़ गया हो, पेट में अचानक से तेज दर्द हो तो पेट में गैस बन रहे हो, डॉक्टर ने काफी सारी आपको दवा दी है, दवा बिल्कुल ही काम नहीं करें, परेशान मत होइए, क्योंकि prachin gyan चैनल में आप सभी दर्शकों को इस प्रकार बीमारी से निकलने का तरीका भी बताते हैं। मैं आप सभी दर्शकों को बताना चाहूंगा, मैं हर दिन बोलता हूं prachin gyan एक यूट्यूब चैनल नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार है। जैसे हम आप सभी दर्शकों को अच्छे अच्छे जानकारी देते हैं जिससे आप हमेशा स्वस्थ रहे, निरोग रहें। तो आप एक काम करना, लीवर बढ़ गए हैं, पेट में दर्द होता है तो इसका घोला आपको तैयार कर लेना है। घोला का मतलब है कि आपको इसके थोड़े से आपको टुकड़े लेना है और इसका आपको गुदा निकाल लेना है और इसमें थोड़ा सा पानी मिला करके अच्छी तरीके से आपको जैसे शरबत बनाते हैं, शरबत बनाते हैं वैसे आपको इसको बना लेना। आप ग्राइंड भी कर सकते हैं मिक्सर से ग्राइंड करके, जैसे आ, बोलचाल की भाषा में बताना चाहूंगा, जैसे मैंगो जूस वगैरह पीते उसी प्रकार से घोल करके इसका पीजिए तो लीवर बढ़ा हुआ लीवर बढ़ा दूर हो जाएंगे, पेट में होने वाले दर्द दूर हो जाएंगे। शरीर का ये फिल्टर करने का काम करते हैं। आप में से अधिकतर लोग बोलते हैं ना कि गुरुजी हमारे शरीर का फिल्टर किस प्रकार से करें, हमारे शरीर में एक प्रकार के आंत में भी फलान चीज जमा हो गए, आंत में भी कुछ चीज जमा हो गए, हमारे शरीर का फिल्टर नहीं हो पा रहे, तो ये काम जरूर करना। मैं सभी लोगों को कहना चाहूंगा, छह महीने में एक बार हमें अपने शरीर का फिल्टर जरूर करना चाहिए, साफ सफाई जरूर करना चाहिए। तो कैसे होगा? तो आपको एलोवेरा का जूस तैयार करना है और उसमें आपको सेंधा नमक, काला नमक और थोड़ी सी सादा नमक, ये तीनों नमक थोड़ी थोड़ी मात्रा में आपको शरबत जैसे बनाते हैं उसी प्रकार से एलोवेरा की आपको रस का शरबत बनाना है या फिर जूस बनाते हैं वैसे जूस बनाना है और खाली पेट इसे पी जाना है।
एक टाइम दिन में केवल एक ही टाइम पीना छह महीने में, तो ये पूरे शरीर का फिल्टर करने का काम करते हैं। तो ये थे कुछ आयुर्वेदिक प्रयोग। चलिए मैं आप लोगों को इसका दिव्य एवं चमत्कारिक प्रयोग बताऊंगा, इसके फूल से किस प्रकार से स्वर्ण निर्माण होता है। और बहुत सारे चैनल में भी ट्रेंड भी चल रहे हैं घृत कुमारी एलोवेरा के बारे में, बहुत सारे लोग जानकारी बता रहे हैं कि इसके फूल से लोग करोड़पति बन जाते हैं, क्या ऐसा संभव है? तो मैं इतना नहीं कहना चाहूंगा कि इसके फूल से लोग करोड़पति बनते या नहीं बनते, क्योंकि हमारे चैनल में सत्य जानकारी बताए जाते हैं। लेकिन इतना जरूर कहना चाहूंगा, स्वर्ण तंत्रम जो प्राचीन ग्रंथ है उसमें भगवान शंकर ने परशुराम को स्पष्ट बताया कि किस प्रकार इसके माध्यम से आप चांदी बना सकते हैं, शुद्ध स्वर्ण बना सकते हैं। मैं आप लोगों को प्रूफ दिखाऊंगा। तो इस प्रकार ये फोटो देख लीजिए और ये जो मैं तस्वीर दिखा रहा हूँ ये स्वर्ण तंत्रम प्राचीन ग्रंथ का पृष्ठ क्रमांक छियासठ नंबर में स्पष्ट लिखे हुए हैं। भगवान शंकर परशुराम को कहते हैं कि हे राम, अब घृत कुमारी जिसे हम धिकवार के नाम से जानते हैं, इसके उत्तम कल्प को कहता हूं, ध्यान से सुनना। तो आपको भी ध्यान से सुनना है किस प्रकार से इसे स्वर्ण बनता है, ध्यान से आपको सुनना है। तो घृत कुमारी को वाटिका में लगा करके, वाटिका का मतलब होता है आप सभी दर्शकों को अपने बगीचा में लगाना या फिर खाली जो जगह आपको बन पड़े वहां पे लगाइए, हम गार्डन भी बोलते हैं आज की जनरेशन में बोलचाल की भाषा में। तो वाटिका में लगा करके प्रातःकाल, मध्याह्न एवं सायं ये तीनों समय में स्नान करते हुए तीनों संध्याओं के मंत्र का नियम पूर्वक जाप करें, किंतु वह जब शुभ मुहूर्त में प्रार्थना करने के पश्चात आरंभ करें। जैसे कि दीपावली है, होली है, एकादशी, इसे शुभ मुहूर्त बोला जाता है, पूर्णिमा इसे शुभ मुहूर्त बोला जाता है। तो इस मुहूर्त में आपको इसका पानी सिंचन करने से पहले मंत्र जाप करना है। कोई भी मंत्र का जाप कर सकते हैं, गुरु मंत्र का जाप कर सकते हैं, भगवान शंकर के ही मंत्र का जाप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे स्पष्ट लिखा, ध्यान से देखिएगा, हे विप्रेंद्र, उस वृक्ष में सावधानी से तीनों संध्या में सदा ही थोड़ा थोड़ा जल देता रहे। तीनों संध्या कौन कौन सा? मध्यान्ह, सायन और प्रातः, इसे हम तीन संध्या बोलते हैं। इसके बाद यहाँ पे लिखें कि हे पुत्र, अब युक्ति पूर्वक तांबे की सुइया को बनवा करके, ध्यान से सुनना, आपको करना क्या है, तांबे की सुइया बनाना है। तो अब युक्ति पूर्वक तांबे की सुइयों को बनवा करके जब घृत कुमारी में नवीन एवं नवीन एक भी पत्ते निकल जाएं, नवीन अर्थात एक नया पत्ते, एक भी पत्ते निकल जाएं, तो उस नूतन पत्र में अर्थात वो जो नए पत्ते उसमें एक सुई प्रविष्ट करा दे। अर्थात आपने जो तांबे की सुई बना करके रखे वह उसमें आपको बिल्कुल ही अर्थात उसमें आपको चुभा देना है। तो इस प्रकार बहुत सारे आपको सुइयां बनवा लेना है तांबे की, और सभी प्रकार के जितने भी आपने सुइयां बनाई सभी पत्तों में तांबे से निर्मित जो सुइयां जैसे जैसे पत्ते निकल आएंगे उसमें आपको प्रविष्ट करा देना है। यहाँ पे भगवान शंकर देखिए स्पष्ट बोलते हैं कि हे द्विजन श्रेष्ठ, जब तक उसमें पुष्प नहीं निकले तब तक ऐसा ही आपको करते रहना है। जब तक आपको इसमें पुष्प नहीं निकले तब तक आपको सुइया इसमें चुभा चुभा करके डाल देना है। तो इससे बाद ताम्रा, जो ताम्रा है, जो ताम्रा सुइया है, कुंद पुष्प की कांति के समान, ध्यान से सुनना, ताम्रा सुइया कुंद पुष्प की कांति के समान सूद रजत बन जाता है, अर्थात सूद चांदी बन जाता है। देखिए भगवान शंकर ने यहाँ पे स्पष्ट कहें कि सूद रजत बन जाता है। और यहाँ पे बताया यहाँ पे भगवान शंकर बोल रहे हैं कि कुमारी के मूल के क्वाथ से, ध्यान से देखिएगा, कुमारी अर्थात घृत कुमारी के मूल अर्थात जड़ के क्वाथ से अर्थात इनके काढ़ा से जयपाल का तेल निकालना चाहिए। जयपाल का जो तेल होता है आप वो निकाल सकते हैं। तो भगवान शंकर ने स्वयं स्वर्ण तंत्र प्राचीन ग्रंथ में स्पष्ट बताया कि किस प्रकार से आप इनसे जो है चांदी के निर्माण कर सकते हैं। और इसके दूसरे पार्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा किस प्रकार इसके माध्यम से स्वर्ण निर्माण भी होता है। देखिए हमारे घरों के आसपास में दोस्तों इस प्रकार के बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, दुर्लभ इस प्रकार की कहा जाए तो वनस्पति हैं, लेकिन केवल वो हमारे लिए ज्ञान के अभाव में, जानकारी के अभाव में एक खरपतवार रह गए हैं, एक घास फूस रह गए हैं। prachin gyan चैनल को आप सब्सक्राइब करते हैं तो इस प्रकार की ज्ञान भरी जानकारी आप सभी दर्शकों को अच्छे अच्छे मिलते हैं, जो कि आपके मानव जीवन को, आपके जो अभी चल रहे जीवन को सुखमय एवं आनंदमय बनाने में काफी मदद करते हैं। हमारे चैनल का ही मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना, और हम prachin gyan चैनल में जितने भी कमाई करते हैं इसके अधिकतर पैसे गरीब एवं असहाय लोगों की सेवा में समर्पित कर देते हैं। तो जनहित एवं जन कल्याण के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे सपोर्ट जरूर करें, हमारे मनोबल बढ़ाएं। आने वाले वीडियो में मैं आप लोगों को घृत कुमारी के और भी अर्थात ये एलोवेरा पौधे हैं इसके और भी चमत्कारिक प्रयोग बताऊंगा। तो आज की जानकारी पर समाप्त करता हूं दर्शकों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।